सब्सक्राइब कीजिए Dhyeya IAS चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, मैं सुनील वर्मा ध्येय आईएएस टीम की ओर से आपका स्वागत करता हूं ध्येय यूट्यूब चैनल पर। स्टूडेंट, हम बात करेंगे अपने DAILY CURRENT AFFAIRS के प्रोग्राम पर। आइए एक नज़र डालते हैं आज की प्रमुख खबरों पर जो हमारे परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले स्टूडेंट, हमारी जो खबर होगी वह होगी लंपी स्किन डिजीज। देखेंगे दरअसल ये बीमारी क्या है और कैसे ये पशुओं को प्रभावित कर रही है, तो साथ ही साथ ये हमारे लिए क्यों महत्वपूर्ण है, क्योंकि पशुओं के मरने की तो खबरें आती रहती हैं लेकिन यह कुछ अलग है। दरअसल देखेंगे इसके साथ ऐसे कौन से डायमेंशन जुड़े हुए हैं जिनके, जिसके कारण हमने इसको आपके लिए प्रस्तुत किया है। वहीं जो अगली खबर होगी वह होगी जायर अल बहार। देखेंगे दरअसल यह शब्द क्या है, इसका अर्थ क्या है, तो साथ ही साथ यह क्यों डिफेंस और आईआर के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। वहीं जो अगली खबर होगी वह होगी किम्बरले प्रोसेस सर्टिफिकेशन स्कीम। देखेंगे दरअसल आतंकवाद की कमर तोड़ने के लिए यह स्कीम क्या कहती है। दरअसल जैसा कि आपको दिख रहा होगा यहाँ पे कहीं भी टेररिज्म शब्द नहीं है, लेकिन मैंने शब्द यूज किया आतंकवाद को खत्म करने के लिए। देखेंगे इसका क्या संबंध है। वहीं जो हमारी अगली खबर होगी उसमें बात करेंगे वर्ल्ड एनर्जी आउटलुक। देखेंगे ये रिपोर्ट किसके द्वारा जारी की जाती है और ऐसा क्या खास है जिसको हम मुख्य परीक्षा में यूज कर सकते हैं। आइए स्टूडेंट, एक एक करके हम इन खबरों को विश्लेषित करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे लंपी स्किन डिजीज। जैसा कि आपके स्क्रीन पर एक इमेज दिखाई दे रहा होगा जो ये बता रहा है कि न्यूज में बना हुआ खबर है। तो सबसे पहले आइए एक एक करके हम थोड़ा सा इन चीजों को समझते हैं। पहला प्रश्न आपका यही आएगा कि चर्चा में क्यों है। तो अभी ओडिशा में जो है कि इसके कारण कई पशुओं की मृत्यु हुई है और उस मृत्यु के कारण क्या हुआ है, एक जो है कि स्किन डिजीज चर्चा में आई है। प्रारंभ में स्टूडेंट तीन पशुओं की मृत्यु हुई और इसको एक सामान्य घटना के रूप में हमने लिया, लेकिन देखते देखते यह संख्या जो है कि बढ़ गई और ये बढ़ गई स्टूडेंट तेईस सौ छप्पन पशु की मृत्यु हो गई। और ये जो मृत्यु हुई है खासकर जो है गाय और भैंसों में होने वाली मृत्यु है और यह एक दो गांवों की नहीं है, ये चार सौ नौ, नौ गांव में घटित हुई घटना है। प्रश्न आएगा कि दरअसल यह बीमारी है क्या और यह पशुओं के मरने की घटनाएं आखिर ऐसे बढ़ी कैसे होंगी। आइए थोड़ा सा इस पर हम नजर डालते हैं। सबसे पहले स्टूडेंट, यह दरअसल इस बीमारी का जो कारण है वह है एक वायरस। ध्यान रखिएगा, यह इंपॉर्टेंट है काफी आपके लिए, जिसको मैं आपके लिए अंडरलाइन कर रहा हूं, वह है निथलिंग जो वायरस है यह काफी महत्वपूर्ण है। इसलिए महत्वपूर्ण है कि इसी के कारण स्टूडेंट जो आपका लिंकी स्ट्रीम डिजीज, जो लंपी स्किन डिजीज है वह इसी के कारण होता है। और ये जो वायरस है क्या करता है, सबसे पहले जब ये पशुओं को इफेक्ट करता है तो क्या करता है, पशुओं को सबसे पहले बुखार होता है और फिर उनकी स्किन ढीली पड़ने लगती है और अंततः जो है कि उनकी प्रोडक्टिविटी घट जाती है। प्रोडक्टिविटी का मतलब क्या है कि उनके दूध देने की क्षमता, उनके कार्य करने की क्षमता बढ़ जाती है और सुस्त रहते हैं, थके हुए रहते हैं और धीरे धीरे क्या होता है वह मौत के शिकार हो जाते हैं। इस बीमारी के कारण स्टूडेंट, जैसा कि मैंने आपको बताया, तेईस सौ से ज्यादा जो है कि पशुओं की मृत्यु हो गई, लेकिन जब तक मैं आपके सामने जो खबर जा रही है यह संख्या ढाई हजार को क्रॉस कर चुकी होगी। दरअसल इसके लिए ऐसा है क्योंकि दरअसल इसके समाधान के अभी बहुत कुछ विकल्प हमारे सामने नजर नहीं आए हैं। इस बीमारी का एक दूसरा नाम है गो बसंत नाम है, तो ये आपसे पूछा जा सकता है कि गो बसंत क्या है, या फिर ये भी पूछा जा सकता है निथलिंग वायरस क्या है। और एक चीज और ध्यान देना है कि ये जो लंपी स्किन डिजीज जो बीमारी है यह सिर्फ और सिर्फ पशुओं में होने वाली बीमारी है, इसका जो है कि इंसानों से कोई संबंध नहीं है, अर्थात उससे कोई ह्यूमन इफेक्ट नहीं होगा। जैसे कि मैं, आ, आप कहें कि इसका क्या दूध यूज कर लेने से या इसके जो बाई प्रोडक्ट बनते हैं पनीर दही कुछ भी बनने से क्या हम प्रभावित हो सकते हैं, तो नहीं हो सकते। लेकिन इतना जरूर है कि यह एक पशु से दूसरे पशु में धीरे धीरे क्या होगा, यह फैलता चला जाएगा और ये जब फैलता चला जाएगा तो आप समझ सकते हैं कितनी बड़ी ये चुनौती है, खासकर तब जब भारतीय अर्थव्यवस्था का आधार दो चीजें होती हैं, एक कृषि और दूसरा पशुपालन। और ग्रामीण क्षेत्र, ओडिशा वाला जो क्षेत्र है आप देखते ही हैं वहां पर नगरीय अनुपात ज्यादा नहीं है। ऐसे समय में अगर उनकी जो है कि अर्थव्यवस्था प्रभावित होती है, अर्थात ग्रामीण अर्थव्यवस्था प्रभावित होती है, देश के लिए भी क्या है एक जो है कि चुनौती होगी। और यह जो चुनौती है तब और बढ़ जाती है जब आपको पता हो कि इसके लिए जो है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर क्या हो रहे हैं, विरोध हो रहे हैं। कैसा विरोध हो रहा है थोड़ा सा उसको हम एक बार समझते हैं। दरअसल क्या है कि आपको पता है इंडिया से जो है कि जो है कि जो भैंस होती है उसका मांस का क्या किया जाता है, निर्यात किया जाता है। और भारत द्वारा भैंस के जो मीट होता है उससे 3.58 बिलियन की क्या होती है प्रत्येक साल लगभग राशि प्राप्त होती है। जैसा कि 2018-19 के डेटा में देखें तो 3.58 बिलियन की राशि हमें प्राप्त हुई है। जैसे ही यह बीमारी अस्तित्व में आई और इससे पशुओं के मरने की खबरें जो है कि प्रकाशित हुई, वैसे ही एक देश है चीन, जिससे जो आपका क्या है व्यापारिक जो है कि कहीं ना कहीं काउंटर पार्ट्स के रूप में भूमिका निभाता है, अर्थात वो क्या है एक तरह से आपका प्रतिस्पर्धी है। उसने क्या किया, एक गाइडलाइन जारी की, गाइडलाइन खुद के लिए भी जारी की, अन्य देशों से भी क्या किया, अपील किया कि भारत से आने वाले जितने भी यह भैंस के मीट हैं इनको क्या किया जाए, प्रतिबंधित किया जाए, क्योंकि क्या है ये इफेक्टेड है, ये बीमार पशुओं के द्वारा आ रहे हैं। प्रश्न आएगा कि दरअसल आखिर ये चाइना क्यों कर रहा है, तो इसका कारण सिर्फ और सिर्फ यह है कि वह यहाँ के ट्रेड को क्या करना चाहता है, रोकना चाहता है। और सबसे बड़ी चीज एक और ध्यान दीजिए कि यहां पर चीन जो है वो प्रत्यक्ष रूप से इसका आयात नहीं करता है, अर्थात ऐसा नहीं है कि वो खुद आयात कर रहा था भारत से, और चूंकि यहां पे जो है कि पशु बीमार हुए और उनका मांस वहां तक पहुंच सकता था, इसलिए वो रोकने का प्रयास कर रहा है। ऐसा बिल्कुल नहीं है। वहां पर जो चीन में इंडिया से जो भैंस का मीट पहुंचता है वह इलीगल रूप से, तस्करी के रूप में पहुंचता है, लीगल वे से नहीं पहुंचता। लेकिन फिर भी उसने ऐसा कदम इसलिए उठाया क्योंकि जो आसियान के देश हैं या अन्य जो देश जो भैंस का मीट लेते हैं वहां पर क्या होगा, यह मीट का प्रतिबंध लग जाने से क्या होगा, भारत की अर्थव्यवस्था क्या होगी, प्रभावित होगी। इसलिए खबर काफी इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो साथ ही साथ अब प्रश्न आएगा कि दरअसल यह चीन से लेकर अन्य देशों को पता कैसे चला, क्या वह न्यूज़पेपर पढ़ रहे थे? नहीं स्टूडेंट, दरअसल स्टूडेंट एक मुख्यालय है, एक संगठन है जिसका नाम है World Organisation of Animal Health, जिसका मुख्यालय है पेरिस में और जिसके सदस्य संख्या 182 है और इसकी स्थापना हुई थी 1924 में। होता क्या है कि जो भी एक सौ बयासी देश हैं, किसी देश के अंदर अगर किसी प्रकार की इस प्रकार की एनिमल डिजीज आती है तो उस देश को तुरंत रिपोर्ट करना रहता है। इसको किसको, World Organisation of Animal Health को रिपोर्ट करना रहता है। यह जो ऑर्गेनाइजेशन है यह क्या करता है, जितने मेंबर देश हैं सबको यह रिपोर्ट भेजता है कि किसी संबंधित देश में इस प्रकार की बीमारी है। यह इसलिए होता है जिससे यह संक्रामक बीमारी किसी अन्य देश में ना फैल पाए। तो दरअसल जैसे ही हमने क्या किया, भारत ने रिपोर्ट भेजी, इसको चाइना के पास भी रिपोर्ट गई और चाइना ने मांग की है प्रतिबंध लगाने की भैंस की मीट की। और जो देखिए राशि है जो वह कितना है, 3.5 बिलियन राशि है और ये क्या है, काफी जो है कि ज्यादा है। कहीं ना कहीं अगर इस पर प्रतिबंध लगाया जाता है तो इससे क्या होगा, भारत की अर्थव्यवस्था पर असर पड़ेगा। जैसा कि मैंने बताया कि यह जो बीमारी है अंततः क्या करती है, जो वहाँ के पशु हैं उनके मौत का कारण बनती है। और कैसे पता चलेगा कि दरअसल कोई पशु बीमार हुआ है, तो इसको इस रूप में देखिए, उस वह पशु धीरे धीरे पहले उसको क्या हुआ, फीवर आएगा, सुस्त पड़ेगा, धीरे धीरे वह आ, खाना पीना छोड़ देगा और उसके क्या स्किन जब ढीली पड़ने लग जाए तो समझ लीजिएगा क्या हुआ, किसका शिकार हो चुका है, लंपी स्किन डिजीज का शिकार हो चुका है। और दरअसल यह उड़ीसा अभी इसके प्रभाव क्षेत्र में है, लेकिन आने वाले समय में बीमारी फैल भी सकती है। इसके लिए भारत सरकार ने जो है कि कई संस्थाओं से मदद लेकर इसको रोकने का प्रयास किया है, लेकिन आने वाले समय में देखना होगा कि इस पर कितना हम प्रतिबंध लगा पाते हैं। तो यह था स्टूडेंट, दरअसल यह जो बीमारी है ये पूछा जा सकता था किस वायरस के द्वारा हुआ, कौन सा क्षेत्र इफेक्टेड रहा, किस प्रकार का इस प्रभाव पशुओं पर देखा जाता है, बहुत से प्रश्न इससे बन सकते हैं। I hope आप इन प्रश्नों का समाधान करने में कंफर्ट फील करेंगे। आइए स्टूडेंट, दूसरी हम खबर जो है कि जो कि आईआर के पॉइंट ऑफ व्यू से और डिफेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, उस पर हम चर्चा करते हैं। नाम है जायर अल बहार।
प्रश्न आएगा ये क्या है, तो दरअसल स्टूडेंट यह एक भारत और कतर के बीच संयुक्त नेवी सैन्य अभ्यास है। ध्यान दीजिए, जॉइंट नेवी संयुक्त अभ्यास है। जैसे एक्सरसाइज हम बहुत से देशों के साथ करते हैं, ऐसे ही एक एक्सरसाइज किसके साथ की जा रही है, नेवी के, नेवी के द्वारा किसके साथ, कतर की नेवी के साथ। प्रश्न आएगा कि फिर यह इतनी महत्वपूर्ण क्यों है। दरअसल इसका देखिए, यह जो शब्द है इसका पहले अर्थ आप समझ लीजिए। जायर अल बहार जो है दरअसल यह अरबी भाषा का शब्द है जिसकी इंग्लिश होती है रोर ऑफ द सी, और रोर ऑफ द सी का मतलब है कि समुद्र में दहाड़ लगाना। समुद्र में दहाड़ लगाने का मतलब क्या है, कहीं ना कहीं शक्ति का एक केंद्र बिंदु दिखाना। अब आप देखिए कतर यह क्यों इंपॉर्टेंट है। आपको पता है जो कतर देश है वह क्या है, गल्फ कंट्री का देश है। और गल्फ कंट्री का जो देश है तो गल्फ कंट्री जितनी भी हैं वहां पर क्या होता है, ऑयल का या फिर नेचुरल गैस का क्या होता है, बहुत बड़ा प्रोडक्शन होता है। तो साथ ही साथ जो गल्फ कंट्री से हमारी जो आयात की निर्भरता है ऊर्जा की, वह बनी रहती है। ऐसे समय में जरूरी था कि हमारे साथ एक ऐसा सहयोगी जुड़े जो कि क्या करे, इस पूरे समुद्री क्षेत्र में क्या कर सके, हमारे व्यापार को प्रतिबंधित होने से रोक सके, या अर्थात कोई भी ऐसी चुनौती आए तो हमारा सहयोग कर सके। उसमें क्या करेगा कतर, अब हमारा साथ देगा। साथ ही साथ आपको पता है कि अफ्रीका जो अफ्रीका का जो आपको हॉर्न ऑफ अफ्रीका जो सोमालिया से लेकर इरिट्रिया, जिबूती वाले ये जो देश देखते हैं, यहाँ पर क्या है, समुद्री लुटेरे बहुत मिलते हैं। और ये समुद्री लुटेरे क्या करते हैं, आपके जहाज को पकड़ ले जाते हैं और घर पर ले जाकर बांध लेते हैं और आपसे कहते हैं आप क्या करो, अब पैसा दो। और पैसा फिरौती की चलती रहती, प्रक्रिया चलती रहती है और इसमें कई जो है कि नाविकों की मृत्यु हो जाती है, कई व्यापारियों की मृत्यु हो जाती है। तो दरअसल यह पूरा जो हिंद महासागर क्षेत्र है इसमें व्यापार, आतंकवाद की कमर तोड़ने, साथ ही साथ समुद्री लुटेरों से रक्षा करने के लिए हमने क्या किया है, हाथ मिलाया है कतर से। और कतर के साथ यह जो हमने जॉइंट ऑपरेशन किया है यह पहला ऑपरेशन है, लेकिन आने वाले समय में हम क्या करेंगे, और भी ऐसे ऑपरेशन करेंगे। और कुल मिलाकर इससे क्या होगा, दोनों देशों के बीच जो हम सैन्य सैन्य सहयोग कह रहे हैं, ये सैन्य सहयोग आगे चलकर जो है कि व्यापारिक और सामाजिक और जो है कि राजनीतिक मजबूती को भी शो करेगा। स्वाभाविक है, जब हम किसी देश के साथ सैन्य अभ्यास कर रहे हैं और उस सैन्य अभ्यास को हम निरंतर अच्छे तरीके से दोनों देश एक दूसरे की आवश्यकता को समझते हुए अगर पूरा करें तो आने वाले समय में क्या होगा, ये संबंध और मजबूत होते चले जाएंगे, जैसा हमारा रसिया के साथ हुआ है। और इसका जो उद्देश्य है, मैंने आपको जैसा कि बताया, आतंकवाद, समुद्री लूटपाट, डकैती और शांति स्थापित करना इसका उद्देश्य है। और यह जो क्षेत्र है स्टूडेंट, आपको थोड़ा सा हम कतर के विषय में बताते चलें, यहाँ की जनसंख्या 27 लाख, और आपको जानकर आश्चर्य होगा 27 लाख में से 7 लाख सिर्फ भारतीय हैं।
अर्थात यह जो देश है भारतीयों के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है और इसलिए वहां पे भारतीयों की सुरक्षा के लिए भी जरूरी था कि कुछ इस प्रकार के सैन्य सहयोग ट्रीटी हम करें जिससे दोनों देश क्या है एक दूसरे से बंधे रहें। और यह जो अभ्यास है पहला अभ्यास है, आने वाले समय में और अभ्यास किए जाएंगे। और जो यह अभ्यास हो रहा है यह पुराना नहीं है, यह अभ्यास हो रहा है 28 से लेकर 23 नवंबर, अर्थात दो दिन से पहले ये क्या हुआ, खत्म हुआ। ये तीन चरणीय प्रोग्राम है। प्रश्न आएगा तीन चरणीय का मतलब क्या है कि इसमें हमने यह पांच दिन जो कार्यक्रम चला है इसमें हम तीन स्टेप का फॉलो करेंगे। पहला स्टेप होगा उसमें हम सेमिनार आयोजित करेंगे, प्रोफेशनल की विजिट करेंगे, ऑफिशियल विजिट करेंगे, स्पोर्ट्स के लोगों को एक दूसरे से मिलने जुलने का मौका देंगे, सांस्कृतिक और सामाजिक गतिविधियों को बढ़ाएंगे और फिर उसके बाद हम सैन्य अभ्यास करेंगे और तीसरे लेवल पर जाकर हम फिर क्या करेंगे, यह जो भी हमने अभ्यास किया है इसका मूल्यांकन करेंगे और आने वाले समय में इसको कैसे हम और अच्छा कर सकते हैं इस पर हम बातचीत करेंगे। और इस तरह से हमने क्या किया है, दरअसल कतर को भागीदार बनाया है और वह हमारी क्या है डिफेंस की आवश्यकता को समझेगा। ऐसा नहीं है कि दरअसल ये पहली बार हो रहा है कि फॉर्मर प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जो है कि वहां पर जा चुके हैं, अभी जो है कि माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी भी वहां पर कुछ समय पहले वहां गए थे। इस जो आपको एक चीज और यहां पर बता दें कि इसमें भारत की नेवी का एक फ्रिगेट जिस जो काफी इंपॉर्टेंट है त्रिकंड शामिल हुआ था, वहीं पेट्रोल एयरक्राफ्ट पी एट वन जो है कि इसमें शामिल हुआ था। तो पूछ सकता है कि सैन्य किस सैन्य एक्सरसाइज में फ्रिगेट त्रिकंड इस, आ, शामिल हुआ था और उसके साथ पेट्रोल एयरक्राफ्ट पी एट वन था। यह क्या है, इसको थोड़ा सा हम कभी डिफेंस के किसी टॉपिक में स्पेशली आपसे डिस्कस करेंगे, तब आप इसकी सभी आ, जो है कि संभावनाओं को और इसके महत्व को आप समझ पाए थे। दरअसल जब प्रधानमंत्री जी वहां पर गए हुए थे आ, तो वहां पर जो संधि हुई थी, और यह जो संधि हुई थी ये वर्ष 2008 की है, जब मनमोहन सिंह जी वहां पर गए थे, तो उसमें एक समय लैंडमार्क संधि बोला जाता है, किसके द्वारा, भारत और कतर के बीच। उसमें हुआ यह था कि एक दूसरे के बेस, बेस और अन्य संसाधनों के उपयोग करने की हमने ट्रीटी की। इसका मतलब यह है कि मान लीजिए हमारे, आ, हमको जरूरत पड़ती है तो हम कतर से कह सकते हैं कि वह अपने जो नेवी के बेस हैं उनको यूज करने की हमको क्या कर दे, अनुमति दे दे, और साथ ही साथ उसके पास अन्य जो लड़ाकू संसाधन है उनको उपयोग करने की सहमति दे दे, तो वह दे सकता है, क्योंकि हमने वर्ष 2008 में इस प्रकार की ट्रीटी की थी और ये ट्रीटी काफी क्या है, महत्वपूर्ण है। तो साथ ही साथ आपको एक चीज और यहां पे जोड़ना होगा और वह है कि अभी कतर एक देश था और यही देश जिसकी हम चर्चा कर रहे हैं, और इसने क्या किया था, कफाला सिस्टम समाप्त किया था। और कफाला सिस्टम से जो सबसे ज्यादा लाभ होने वाला था वह किसको होने वाला था, भारतीयों को। और क्यों भारतीयों को सबसे ज्यादा होने वाला था, क्योंकि इनकी संख्या क्या है, सबसे ज्यादा 7 लाख है। प्रश्न समझ आप समझ रहे होंगे कफाला सिस्टम क्या है, तो इसमें दोबारा बात नहीं करूंगा, मैं वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूं। संक्षेप में इसको समझिए कि कफाला सिस्टम एक सिस्टम था जो कि कोई भी विदेशी कतर में जाकर जब जॉब करता था, नौकरी करता था, तो वहां पे एक व्यक्ति नियुक्त रहता था जो एजेंट जिसको बोलते हैं। जैसे मान लीजिए मुझे कतर जाना है तो मैं कैसे जाऊंगा, किसी भारतीय एजेंट से संपर्क करूंगा कि मुझे कतर भेज दे, तो वो जो भारतीय एजेंट है किसी कतर के एजेंट से क्या करेगा, संपर्क करेगा। जो कतर का एजेंट है वह आपको बुलाएगा, अपने पास रखेगा, अपने आपके पासपोर्ट और सभी जरूरी कागजात अपने पास रख लेगा, और वह कंपनी कितना पेमेंट करेगी, कब तक आपको उस कंपनी में काम करना है, ये सब वह एजेंट करेगा डिसाइड, कौन सा, कतर का। इससे क्या होता था, शोषण होता था। किसका शोषण होता था, जो वहां पे बाहर के श्रमिक और मजदूर जाते थे। इसीलिए वो क्या किया गया, उस सिस्टम को समाप्त कर दिया गया। कहीं ना कहीं ये सिस्टम जो समाप्त किया है इसमें भारत की बहुत बहुत महत्वपूर्ण भूमिका थी, और इसका जो सबसे ज्यादा लाभ होने वाला है वो भी किसको होने वाला है, भारत को ही होने वाला है। आइए स्टूडेंट, अब हमें बात करते हैं एक अगली खबर पर जो कि काफी इंपॉर्टेंट है आपके लिए, और वह है Kimberley process certification scheme. Kimberley process certification scheme, इसको शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं केपीसीएस। ध्यान रखिएगा, किम्बरले प्रोसेस सर्टिफिकेशन स्कीम को क्या बोलते हैं, केपीसीएस। मैं इसलिए आपको इसको शॉर्ट फॉर्म से परिचित करवा रहा हूं या दो बार बोल रहा हूं, दरअसल यह यूपीएससी में खासकर ऐसा पूछ लिया जाता है, इसको शॉर्ट फॉर्म में लिखा जाएगा और आप इस पर ध्यान नहीं देंगे तो आपको लगेगा पता नहीं कौन सा शब्द आ गया। इसके इस जो यह केपीसीएस है, इसमें क्या है, जो सदस्य देश शामिल हैं, इन सदस्य देशों की बैठक का आयोजन 18 से 22 नवंबर को नई दिल्ली में क्या हुआ है, हुआ है। अब समझ सकते हैं यह खबर क्या है, इंपॉर्टेंट है। तो यह छोटी मोटी जो है कि कोई बैठक नहीं थी, ये दरअसल यह जो मीटिंग थी यह क्या थी, दरअसल यह आप थोड़ा सा इसको समझिए कि इसमें आखिर सदस्य देश कितने हैं, फिर मैं बताता हूं कि दरअसल यह स्कीम है क्या, तो आप थोड़ा सा अच्छे तरीके से समझ पाएंगे। इसमें जो सदस्य देश हैं वह आ, उनकी संख्या है 55, लेकिन इसमें जो आपके जो देशों की भागीदारी है वह ध्यान दीजिए वह है आपकी 86। प्रश्न आएगा 86 कैसे, हम कह रहे हैं सदस्यों की संख्या 55, लेकिन इसमें कंट्री जो भागीदार हैं वह 86। वो इसलिए क्योंकि हम यहाँ पर जब मेंबर के रूप में जोड़ते हैं तो यूरोपीय यूनियन को एक मेंबर के रूप में जोड़ते हैं, लेकिन आपको पता है यूरोपीय यूनियन क्या है, 28 कंट्रीज का क्या है, एक समूह है। तो कहीं ना कहीं यह हमने यहाँ पर जो जोड़ा है यह केवल यूरोपीय यूनियन को एक सदस्य के रूप में जोड़ा है, लेकिन जब अगर देश देखेंगे तो इसमें क्या है कि दरअसल 28 देश जुड़ जाएंगे, इसलिए मेंबर जो है कि मेंबर के रूप में 55, लेकिन कंट्रीज के रूप में 88, 86 जो है कि क्या होंगे, सदस्य दिखाई देंगे। अब प्रश्न आएगा कि दरअसल ये सर्टिफिकेशन स्कीम क्या है। तो सबसे पहले आपका एक फेवरेट नाम जो आप जिसको जानते हैं वह है डायमंड और दूसरा है प्लेटिनम। और इनका अगर खनन का आपने एक प्रमुख क्षेत्र देखा होगा तो वह है दक्षिण अफ्रीका का एक क्षेत्र जिसका नाम है किम्बरले क्षेत्र, जिस जहां पर जोहान्सबर्ग जो क्षेत्र है, किम्बरले जोहान्सबर्ग वाले जो क्षेत्र है, यहां पर डायमंड का प्रोडक्शन बहुत ज्यादा होता है। जो डायमंड का प्रोडक्शन होता है वह इसी से जुड़ा हुआ है स्कीम।
कैसे जुड़ा हुआ है आपको थोड़ा सा एक शब्द और समझिए, और वह है रफ डायमंड। रफ डायमंड का मतलब होता है जब कहीं से आप माइनिंग करके डायमंड को निकाल रहे हैं तो जो डायमंड प्रारंभिक अवस्था में मिला है, जिस पे अभी आपने ना तो उसकी कटिंग की है ना आपने उसकी पॉलिश की है, उस डायमंड को बोलते हैं रफ डायमंड। तो जब यह रफ डायमंड क्या है निकाला जाता है तो दरअसल उसी का एक क्षेत्र कौन सा है, किम्बरले। तो किम्बरले में चूंकि क्या होता था, रफ डायमंड का बहुत बड़ा प्रोडक्शन होता था, तो दरअसल ऐसे देश के समूहों को मिलाएगा जहां पर रफ डायमंड का प्रोडक्शन होता है या जहां पर हीरा मिलने की संभावना होती है। प्रश्न आएगा इन देशों का समूह का उद्देश्य क्या था? क्या यह चाहते थे कि ये दाम को घटा सके या बढ़ा सके? नहीं, इनका उद्देश्य था कि दरअसल यह जो रफ डायमंड होता है, जिसको हिंदी में आप जो है कि खुरदुरा हीरा बोलते हैं, दरअसल कई बार क्या होता है कि यह गलत लोगों के हाथ में पड़ जाता है। प्रश्न आएगा गलत लोगों के हाथ में कैसे, कि दरअसल जो रिबल ग्रुप होते हैं, अर्थात जो उग्रवादी समूह होते हैं, दल होते हैं, या फिर जो आतंकवादी गतिविधियों में संलिप्त लोग होते हैं, जब इनके हाथ में हीरा मिल जाता है तो हीरा क्या है, बहुत महंगा वस्तु है, इसको हीर, इस हीरे को ले जाकर क्या करते हैं, वो अंतर्राष्ट्रीय बाजार में बेचते हैं। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में बेचकर उन्हें जो पैसा मिलता है उसका वह यूज क्या करते हैं, आतंकवादी गतिविधियों को बढ़ाने के लिए। अर्थात वो क्या करेंगे, वो ए के फोर्टी सेवन खरीदेंगे, वो तोप जैसी चीजें खरीदेंगे, मिसाइल जैसी, बॉम्ब जैसी चीजों को खरीदेंगे। अब कहेंगे मिसाइल भी खरीदते हैं क्या, तो बहुत सी रिपोर्ट्स ऐसी आई हैं कि जो बताती हैं कि आतंकवादियों के पास मिसाइलें तक हैं। हाँ, ये दूसरी बात है, अभी उन्होंने कहीं ऐसा कोई बड़ा प्रयोग करते हुए नहीं देखा गया, लेकिन हाँ यह रिपोर्ट्स में खुलासा हो चुका है। तो दरअसल यह जो डायमंड है, चूंकि क्या है, बहुत ही ज्यादा बहुमूल्य चीज है, इसीलिए रफ जो डायमंड होता है, रफ डायमंड के प्रोडक्शन के बाद जब उसकी बिक्री हो तो बिक्री के समय उसको सर्टिफिकेट प्रदान किया जाए। और कैसे प्रदान किया जाए, मान लीजिए भारत में भी क्या होता है, पन्ना वाला जो क्षेत्र है उसमें क्या होता है, आपका डायमंड मिलता है। अब वहां पर मैं मान लीजिए हूं, मैं किसी आतंकवादी समूह से बिलोंग करता हूं, मैं वहां पे मैं गया था घूमने, मुझे डायमंड मिल गया, या मैं वहां ढूंढने गया मुझे डायमंड मिल गया, तो मैंने क्या किया, उसको अंतर्राष्ट्रीय बाजार में बेच दिया और उससे ढेर सारे ए के फोर्टी सेवन ले आया। अब मैं पटाखे चलाते हुए क्या कर रहा हूं, घूम रहा हूं, तो कहीं ना कहीं इस प्रकार की गतिविधियों से क्या होता था, आतंकवाद को बढ़ावा मिलता था। इसलिए हमने कहा कि जितने देश हैं, जितने देशों में डायमंड का प्रोडक्शन होता है, तो डायमंड जो खुरदरा डायमंड होता है, रफ डायमंड होता है, वो तभी बिक पाएगा जब उस डायमंड को कौन सा सर्टिफिकेट मिला हो, किम्बरले प्रोसेस सर्टिफिकेट। अर्थात दरअसल जो व्यक्ति बेचेगा उसके पास यह सर्टिफिकेट होना चाहिए उस डायमंड के साथ कि दरअसल यह जो डायमंड है यह किसी सरकार के द्वारा या किसी जो है कि नियुक्त व्यक्ति के द्वारा इसको क्या किया गया है, इसको निकाला गया है, इसको प्राप्त किया गया है। अर्थात जब तक वह किस, किसी सरकार के द्वारा प्रमाणित नहीं कर दिया जाएगा तब तक वो डायमंड बिक नहीं सकता है। यह प्रयास किया गया। वह इसलिए किया गया क्योंकि जब सरकार प्रमाणित कर रही है, स्वाभाविक है वो आतंकवादियों के डायमंड को जो है कि प्रमाणित नहीं करेगी, किसी रिबल ग्रुप के डायमंड को जो है प्रमाणित नहीं करेगी। इसलिए जरूरी था कि हम इस प्रकार की प्रक्रिया अपनाएं। इसी कारण सुने हमने 55 जो है कि सदस्य देशों के साथ मिलकर यह क्या किया, स्कीम चलाया। इसके तहत क्या किया जाता है, जितने देश हैं सभी देशों में जहां जहां पे हीरा होता है वह क्या करते हैं, अपने यहां कोई एजेंसी नियुक्त कर देते हैं। जैसे भारत में भी क्या है, एजेंसी नियुक्त कर दी गई है, हर देश में एजेंसी नियुक्त। यह एजेंसी, मान लीजिए मुझे हीरा मिला तो मैं इस एजेंसी के पास जाऊंगा और मैं कहूंगा मुझे इस हीरे को बेचना है, मुझे आप सर्टिफिकेट प्रदान करिए। वह देखेंगे, मेरा रिकॉर्ड देखेंगे, मैं कौन हूं, मैं क्या करूंगा इस पैसे का, मुझे कैसे हीरा मिला, अर्थात मेरी पूरा हिस्ट्री जांच करके और फिर क्या करेंगे, वह उसका सर्टिफिकेट दे देंगे और फिर मैं क्या करूंगा, बेच पाऊंगा। अगर मेरे पास ये सर्टिफिकेट नहीं है तो मैं क्या करूंगा, बेच नहीं पाऊंगा। तो प्रश्न आएगा कि दरअसल भारत सरकार में ऐसी कौन संस्था है। आपको एक विभाग का नाम बताते हैं जिसका नाम है वाणिज्य विभाग। तो वाणिज्य विभाग केपीसीएस अर्थात किम्बरले प्रोसेस सर्टिफिकेट स्कीम को लागू करने वाला का है, नोडल विभाग है। और इसी के अधीन एक संस्था है जिसका नाम है जेम एंड ज्वेलरी एक्सपोर्ट जो है कि एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल, जिसका शॉर्ट फॉर्म में यह लिखा हुआ है। वह क्या है, एक यह अथॉरिटी है। किसके अंतर्गत यह काम करती है, यह वाणिज्य विभाग के अंतर्गत काम करने वाली एक अथॉरिटी है, एक संस्था है जिसका नाम है gem and jewellery export promotion council. यह क्या करती है, आपको सर्टिफिकेट देती है। कौन सा सर्टिफिकेट, केपीसीएस सर्टिफिकेट। और जब तक यह सर्टिफिकेट नहीं होगा तब तक क्या होगा, आप किसी भी डायमंड को बेच नहीं पाएंगे। और आपको जानकर यह अच्छा लगेगा कि भारत जो है कि प्रत्येक साल लगभग 24 बिलियन डॉलर का क्या करता है, डायमंड का व्यापार करता है। और इसी कारण दरअसल क्या है कि भारत की भूमिका इसमें महत्वपूर्ण है। और वर्ष 2008 में भी इस मीटिंग की अध्यक्षता भारत कर चुका है और वर्तमान में जो आपकी मीटिंग हुई उसकी भी अध्यक्षता भारत कर रहा था। और एक चीज, केपीसीएस को यह, यह महत्वपूर्ण इसलिए भी है कि दरअसल इसको यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी काउंसिल की क्या है, सहमति प्राप्त है। अर्थात आपको पता है जब किसी भी संगठन को यूनाइटेड नेशन की सिक्योरिटी काउंसिल की अनुमति मिल जाती है तो उसका महत्व क्या हो जाता है, बढ़ जाता है, क्योंकि उसमें जुड़ा क्या है, यूनाइटेड नेशन। और यूनाइटेड नेशन का भी तो उद्देश्य कहीं ना कहीं क्या है, शांति स्थापित करना। तो दरअसल यह सर्टिफिकेट भी क्या करता है, शांति स्थापित करने का प्रयास करता है। और भारत इसी कारण इसका क्या है, संस्थापक देश है।
और संस्थापक देश होने के कारण क्या करता है कि भारत बार-बार इस चीज को लेकर सचेत रहता है कि कहीं भारत के किसी भी संसाधन का उपयोग आतंकवादी गतिविधियों में ना कर लिया जाए। इसीलिए क्या होता है, लगभग हमारे यहाँ जितना भी डायमंड का प्रोडक्शन होता है उसका अधिकांश भाग को हम सर्टिफिकेट प्रदान कर पाते हैं, अर्थात इलीगल रूप से जो डायमंड बिक सकता था उसको हम रोकने का प्रयास करते हैं। तो विश्व स्तर पर भी 99.8% जो, अ, डायमंड्स हैं उनको जो बिक्री होती है, जो कि रफ डायमंड है, उसको हम रेगुलेट कर पा रहे हैं। लेकिन यहाँ पे एक नई चुनौती देखने को मिलेगी। वह नई चुनौती यह है कि चूंकि यह सर्टिफिकेट किसको दिया गया है, रफ डायमंड अर्थात खुरदरा डायमंड, इसको कच्चा डायमंड भी आप बोल सकते हैं, इसलिए क्योंकि ये दरअसल खनन के द्वारा जस्ट अभी मिला हुआ है। अब आतंकवादियों ने और जो एक रिबल ग्रुप ने इसकी एक काट निकाल ली। वो क्या करते हैं कि दरअसल उन्होंने मशीन इंपोर्ट कर ली है, आयात कर ली है। वह क्या करते हैं, खुरदरा जैसे ही डायमंड मिलता है उसकी कटिंग कर देते हैं और पॉलिश कर देते हैं, और कटिंग और पॉलिश किए हुए डायमंड पर किसी भी इस प्रकार के सर्टिफिकेट की आवश्यकता नहीं होती, और इस तरह से उनके पास क्या हो जाता है, फंडिंग हो जाती है। इसीलिए भारत ने इसी बार जब नई दिल्ली में बैठक हो रही थी तो इस मुद्दे को भी उठाया कि कहीं ना कहीं हमें डायमंड के इस स्वरूप पर भी क्या करना है, रेगुलेट करने या रेगुलेशन का प्रयास करने का हमें प्रयास करना चाहिए। आने वाले समय में देखेंगे कि दरअसल ऐसा कुछ हो पाता है या नहीं हो पाता है। अर्थात ये चीज आपको ध्यान रखना है कि कभी भी आपसे पूछ लिया जाए तो क्या ये सभी प्रकार के डायमंड्स पर लागू होता है, तो नहीं, यह सिर्फ और सिर्फ रफ डायमंड पर लागू होता है। और चूंकि इस समय के जो आतंकवादी गुट हैं या जो रिबल ग्रुप हैं, उन्होंने क्या किया, अपने आप को तकनीकी रूप से संपन्न कर लिया है। वह क्या करते हैं, रफ डायमंड को जो है कि कटिंग और पॉलिश करके जो है कि फेयर डायमंड में कन्वर्ट कर देते हैं, और इसके वजह से वह इस सर्टिफिकेट को प्राप्त करने की उनको आवश्यकता नहीं होती। और यही कारण है कि जो आतंकवाद की कमर तोड़ने का प्रयास के रूप में हमने इसको किया था वह पूरा होता दिखाई नहीं देता। इसकी जो स्थापना हुई थी केपीसीएस की, वह हुई थी 2003 में, और इसकी जो प्रथम मीटिंग हुई थी दक्षिण अफ्रीका, चूंकि किम्बरले वहीं पे, वहीं दो हज़ार आठ, अ, दो हज़ार चार में इसकी जो दूसरी मीटिंग हुई थी कनाडा में हुई थी। यह इसलिए थोड़ा सा कभी-कभी पूछ लिया जाता है कि प्रथम बैठक कब हुई थी, तो इसलिए मैंने प्रथम और दूसरी बैठक भी आपसे चर्चा कर ली। अब ये एक, आ, हम जो बात करते हैं अगली खबर पर, वह है वर्ल्ड एनर्जी आउटलुक रिपोर्ट 2019। दरअसल ये रिपोर्ट काफी महत्वपूर्ण है। दरअसल यह बताती है कि आने वाले समय में एनर्जी को लेकर हमें क्या-क्या करना चाहिए। सबसे पहले हम आउटलुक पर नजर डालें, उससे पहले थोड़ा सा एक एजेंसी जो इसको जारी करती है उस पर हम नजर डालते हैं, वह इसलिए ताकि आप समझ पाएंगे कि कैसे इस आउटलुक में क्या लिखा होगा। इस एजेंसी का नाम है इंटरनेशनल, अ, एनर्जी एजेंसी, और ये इंटरनेशनल एनर्जी, अ, एनर्जी एजेंसी जो है इसके 30 सदस्य देश हैं, मुख्यालय है इसका जो है कि पेरिस। अब देखिए कार्य क्या करती है, अपने आप आपको पता चल जाएगा कि दरअसल आउटलुक में क्या लिखा हुआ। इसके तीन उद्देश्य हैं स्टूडेंट। वह है दरअसल एनर्जी सिक्योरिटी, अर्थात एनर्जी की सुरक्षा बनाए रखना। वो कैसे होगा? जब हमें पता हो कि आने वाले समय में एनर्जी क्राइसिस है, एनर्जी का सरप्लस है, तो हम क्या कर सकते हैं, एनर्जी सिक्योरिटी को लेकर जो भी कदम हमको उठाने चाहिए हम उठा सकते हैं। दूसरा है इकोनॉमिक डेवलपमेंट। इकोनॉमिक डेवलपमेंट तब तक नहीं हो सकता जब तक क्या हो सके, हमारे पास एनर्जी पर्याप्त ना हो। और तीसरा है इन्वायरमेंटल जो है कि प्रोटेक्शन। प्रश्न आएगा एनर्जी का इन्वायरमेंट से क्या रिलेशन, तो है ना स्टूडेंट। देखिए हमारे यहाँ जितनी भी ऊर्जा उत्पन्न होती है उसमें से अधिकांश ऊर्जा किससे संबंधित होती है, थर्मल एनर्जी से। और थर्मल एनर्जी कैसे हम प्राप्त करते हैं, कोयले को जला करके। इसलिए दरअसल जो मैं आपको आउटलुक से परिचित करवाने वाला हूं, आपको पता चलेगा इसके जो तीन थ्री ई एस अर्थात तीन इकोनॉमिक ई से संबंधित जो है वह एनर्जी सिक्योरिटी, इकोनॉमिक डेवलपमेंट और इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन, यही आपको रिपोर्ट आउटलुक में भी नजर आएगी। इसकी जो स्थापना हुई थी वह 1974 में हुई थी, जो कि 1973 के तेल संकट की जो स्थिति उत्पन्न हुई थी। आपको पता है 1973 में पूरे विश्व में तेल संकट आया था। क्यों आया था आगे हम डिस्कस करेंगे, लेकिन इस तेल संकट के कारण क्या हुआ था, पूरी अर्थव्यवस्था चरमरा गई थी। इसलिए हमने यह विचार रखा और यह विचार OECD organisation for economic cooperation and development के द्वारा रखा गया कि हमें एक ऐसी संस्था का निर्माण करना चाहिए, विकास करना चाहिए जो समय समय पर हमें बताती रहे कि एनर्जी सिक्योरिटी है या क्राइसिस है या भविष्य में हम एनर्जी की कंडीशन को लेकर कैसे इस पर हम अपना जो है कि प्रयास करें। तो आइए उस पर जो हमारा जो अगली खबर है आउटलुक क्या क्या कहती है इस पर हम थोड़ा सा नजर डालते हैं। दरअसल जैसा कि मैंने बताया ये जारी किया जाता है इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी द्वारा, और इसने अपनी रिपोर्ट में एक जो खास बात कही है कि प्रत्येक साल ऊर्जा की डिमांड में क्या हो रहा है, 2% की दर से वृद्धि हो रही है। ध्यान दीजिए, डिमांड में क्या हो रहा है, 2% हर साल क्या करना होगा, हमें जो वृद्धि हो रही है उसको पूरा करने के लिए क्या करना होगा, एनर्जी का प्रोडक्शन बढ़ाना होगा। क्योंकि डिमांड अगर बढ़ रही है तो हमें क्या करना होगा, प्रोडक्शन बढ़ाना होगा। लेकिन प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए इसने एक चीज जो कहा है वह है कि हमें थर्मल एनर्जी पर अपनी जो निर्भरता उसको कम करना होगा और रिन्यूएबल एनर्जी पर निर्भरता बढ़ाना होगा। रिन्यूएबल एनर्जी से मतलब उस प्रकार की एनर्जी से है जिसमें जिसका दोबारा उत्पादन कर सकते हैं, जैसे सोलर एनर्जी है, हाइड्रो प्रोजेक्ट है, ये क्या है, रिन्यूएबल एनर्जी के सोर्स हैं। वहीं जो थर्मल एनर्जी है, जो परंपरागत एनर्जी है, वह क्या करती है, आपके पर्यावरण को क्षति पहुंचाती है। आपको पता है कार्बन डाइऑक्साइड से लेकर बहुत से नाइट्रोजन के ऑक्साइड जो वायुमंडल में जाते हैं, इससे क्या होता है, पर्यावरण प्रदूषण होता है। और ये पर्यावरण प्रदूषण को रोकना भी तो क्या है, इस संस्था का उद्देश्य है। इसने अगली जो पॉइंट्स दिया है, मिनट्स दिया है कि तेल की मांग में 2000 25 के बाद कमी आने लगेगी। प्रश्न आएगा कैसे? जनसंख्या बढ़ रही है, जरूरतें बढ़ रहे हैं, हम सभी के पास अभी गाड़ी नहीं है तो हम चाह रहे हैं गाड़ी बढ़े, संख्या बढ़े, ऊर्जा की आवश्यकता बढ़नी चाहिए, तेल की मांग कम क्यों होगी? दरअसल इसलिए कहा गया है कि आपको पता है कि वर्तमान समय में इलेक्ट्रिक व्हीकल का क्या हो रहा है, रेशियो बढ़ रहा है, तो साथ ही साथ एनर्जी की मांग को पूरा करने के लिए हम तेल से अपनी निर्भरता को कम कर रहे हैं, इसलिए तेल की मांग में कमी आएगी। लेकिन एक चीज ध्यान दीजिएगा, ये तेल की मांग जो कमी आएगी हर जगह कमी नहीं आएगी, ये तेल की मांग कुछ क्षेत्रों में बनी रहेगी जिसमें यूएसए प्रमुख है, अर्थात यूएसए में तेल की मांगों में कमी अभी आएगी नहीं, वो आने वाले पैंतीस के बाद अर्थात दो हज़ार पैंतीस के बाद ही कहीं ना कहीं आ, देखने को मिलेगी, अर्थात उन्नीस सौ दो हज़ार पैंतीस के बाद ही क्या होगा ये देखने को मिलेगा। तो उसके साथ ही साथ एक चीज और आप थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान दीजिए कि आने वाले समय में अभी जो हम जो ऊर्जा उत्पादन करते हैं जिसमें एक ऊर्जा है सौर ऊर्जा, इसकी वर्तमान समय में जो स्थापित क्षमता है वह केवल और केवल चार सौ पंचानवे गीगावाट है। वहीं 2040 तक यह अनुमान किया गया है कि इसका रेशियो बढ़ जाएगा और यह हो जाएगा इकतीस सौ बयालीस गीगावाट, और इकतीस सौ बयालीस गीगावाट ये बहुत ज़्यादा एनर्जी है। इसी कारण चूंकि हमारे पास सोलर एनर्जी, विंड एनर्जी और भी रिन्यूएबल एनर्जी के रेशियो, एनर्जी का रेशियो क्या होगा, बढ़ेगा, और इसके वजह से क्या होगा, तेल और कोयला की मांग में हम क्या हो जाए, कमी आएगी। और कहीं ना कहीं ये रिपोर्ट अच्छा संकेत देती है कि हम भविष्य में एनर्जी में जो ट्रांसफॉर्मेशन होना है उसको लेकर अभी से हम सचेत हो चुके हैं। अदरवाइज क्या होता, आपको पता है कि आने वाले समय में अगर इसी तरह से मांग बढ़ती रही और हमने उसका कोई विकल्प नहीं ढूंढा तो किस प्रकार की एनर्जी क्राइसिस उत्पन्न हो सकती थी। कुल मिलाकर इसमें तारीफ की गई है भारत जैसे देशों की, जिन्होंने सोलर एनर्जी से लेकर जो है कि विंड एनर्जी में जो है कि काफी सहयोग किया है। साथ ही साथ आने वाले समय में एक जो इंडिकेशन दिया गया है वह है अफ्रीकन कंट्रीज के रूप में। अफ्रीकन कंट्रीज में आपको पता है स्टूडेंट कि अफ्रीका जो महाद्वीप है वहां पे नदियों का जाल है, लेकिन वहां पे नदियों के जाल का बिल्कुल भी उपयोग नहीं किया गया है। इसलिए वहां के लिए कहा गया है कि आने वाले समय में वहां पे हाइड्रो प्रोजेक्ट्स बढ़ेंगे, अर्थात जल के से जो विद्युत उत्पादन करने के प्रयोग बढ़ेंगे, और इसके वजह से वहां पर भी बढ़ती हुई जनसंख्या और उसकी आवश्यकताओं के लिए जो तेल की डिमांड होगी, जो कोयले की डिमांड होगी, वह उतनी तेजी से नहीं बढ़ेगी जितना वह बढ़नी चाहिए थी। कारण क्या है कि अब वहां पे हाइड्रो प्रोजेक्ट्स को लेकर क्या है, गहन विचार से किया जा रहा है, तो साथ ही साथ में उसको एग्जीक्यूट करने अर्थात उसको लागू करने का भी क्या किया जा रहा है, प्रयास किया जा रहा है। कुल मिलाकर यह आउटलुक क्या बताती है कि भविष्य में हम जिस तरह से इन्वायरमेंटल को प्रोटेक्शन को लेकर साथ ही साथ हम एनर्जी के ट्रांसफॉर्मेशन अर्थात नॉन रिन्यूएबल एनर्जी से रिन्यूएबल एनर्जी की ओर बढ़ रहे हैं, ये सभी चीजें आने वाले समय में हमको क्या करेंगे, जो एनर्जी क्राइसिस उत्पन्न होने की पॉसिबिलिटी थी उससे क्या करेंगे, हमको बचाएंगे। स्टूडेंट आज के लिए इतना ही। Thank you so much.